नमस्कार दोस्तों, उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ जिले से एक चौंकाने वाली घटना सामने आई है, जिसमें सात साल पहले मृत घोषित की गई एक लड़की जीवित और विवाहित पाई गई है। इससे भी ज्यादा चौंकाने वाली बात यह है कि एक शख्स महिला की हत्या के आरोप में जेल की सजा काट रहा है। विष्णु के रूप में पहचाने गए व्यक्ति को लड़की की कथित हत्या के लिए एक अदालत ने दोषी ठहराया था और सात साल कैद की सजा सुनाई थी। पुलिस ने अब लड़की को यूपी के हाथरस जिले से बरामद कर लिया है और कथित तौर पर उसके छल कपट का पर्दाफाश कर दिया है। पुलिस के मुताबिक महिला ने कथित तौर पर अपने प्रेमी के साथ भागकर उससे शादी की थी। रिपोर्ट में कहा गया कि दंपति बाद में हाथरस जिले के एक गांव में शिफ्ट हो गए। उधर विष्णु की मां ने आरोपी के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की है। उसने अपने मासूम बेटे के लिए न्याय की गुहार लगाते हुए कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। पुलिस ने महिला की पहचान सुनिश्चित करने के लिए उसका डीएनए टेस्ट कराने के लिए अलीगढ़ कोर्ट में पेश किया है। विष्णु पर लड़की के किडनैपिंग और Murder का आरोप लगाया गया था जब वो माइनर थी। लड़की के पिता ने भी महिला की पहचान अपनी ही बेटी के रूप में की है। रिपोर्ट में कहा गया कि सात साल पहले उन्होंने कथित तौर पर आगरा में एक अननोन Dead बॉडी को अपनी बेटी के रूप में पहचान लिया था। जो भी है दोस्तों, विष्णु नाम का लड़का अभी भी जेल में सजा काट रहा है। पुलिस इन्वेस्टिगेशन जारी रखा है, केस कोर्ट पर पहुंचा है। अब कोर्ट डिसाइड करेंगे विष्णु के साथ क्या करना है। जो भी है, किडनैपिंग का चार्ज तो लगेगा ही, पर Murder का चार्ज हटेंगे। तो ये रही दोस्तों कहानी। आज इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे, can anyone be charged for Murder if body of victim not found. अगर विक्टिम की Dead बॉडी नहीं मिली तो क्या किसी के ऊपर Murder का चार्जेस लग सकता है या नहीं। ऐसे सिचुएशंस के रिगार्डिंग कोर्ट्स का अलग-अलग रूलिंग हुआ है दोस्तों। The most infamous case was Murder of Sheena Bora, daughter of Peter Mukerjea. Peter Mukerjea की बेटी शीना बोरा का Murder के लिए इंद्राणी मुखर्जी को अरेस्ट किया था पुलिस ने, पर Dead बॉडी नहीं मिली थी। पर कोर्ट ने यह बोला था, absence of a Dead body और failure to identify its charred remnants does not prevent prosecution and even conviction. देखिए, विक्टिम की Dead बॉडी नहीं मिली, इसका मतलब यह नहीं है कि उधर प्रोसिक्यूशन नहीं होगा या फिर कन्विक्शन नहीं होगा। But at the same time circumstantial evidence ये प्रूव करना चाहिए कि Murder हुआ है। वैसे कॉर्पस डेलिक्टी करके एक लैटिन टर्म आपने शायद सुना होगा, मीनिंग ये है body of the Murder victim. Basically judicial terms में मैक्सिमम लैटिन टर्म्स यूज होता है, ये आपको मालूम होगा। तो कॉर्पस डेलिक्टी का मतलब है body of the Murder victim and it is not an essential requirement to prove a Murder. ध्यान दीजिएगा, corpus delicti is not an essential requirement. Murder prove करने के लिए विक्टिम की Dead बॉडी मिलना कोई जरूरी नहीं है, बट सर्कमस्टेंशियल एविडेंस होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग एविडेंस होना चाहिए। तो इस पर्टिकुलर केस में पूरे एविडेंस विष्णु के अगेंस्ट था। ऊपर से विक्टिम के पिताजी ने Dead बॉडी आइडेंटिफाई भी किया था।
और एक इनफेमस केस हुआ था 2011 में, Pritpal Singh versus state of Punjab. इस केस में भी विक्टिम की डेड बॉडी नहीं मिली थी। यह केस पहुंच गया था सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट के डिवीजन बेंच बैठे थे justices P Sathasivam and B S Chauhan. इन्होंने सर्कमस्टेंशियल एविडेंस के बारे में एक बात कही। Circumstantial evidence in this context means combination of facts creating a network through which there is no escape for the accused. मतलब देखिए, पूरे जो सर्कमस्टेंसेस अगर अक्यूज्ड के अगेंस्ट है, ऊपर से सारे एविडेंसेस आपस में कनेक्ट हो रहा है और ये प्रूव हो रहा है कि उन्होंने ही Murder किया होगा। ऊपर से अगर कोई जेन्युइन टेस्टिमोनी है किसी का, बेसिकली कोई आई विटनेस का, कि आके ये बोले कि इन्होंने Murder किया है, मैंने देखा है, अगर वो टेस्टिमोनी जेन्युइन लग रहा है कोर्ट को, तो विक्टिम की डेड बॉडी नहीं मिलने पर भी कोर्ट सेंटेंस ऑर्डर कर सकता है। और देखिए, इस साल की शुरुआत में इसी तरह एक केस रिपोर्ट हुआ था बिहार से, राजदेव रंजन Murder केस में। राजदेव रंजन एक जर्नलिस्ट थे। हुआ यह था दोस्तों, बिहार के एक बाजार में इस पत्रकार की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। तो इस केस का इन्वेस्टिगेशन कर रहा था Central Bureau of Investigation, that is CBI. तो इस केस की सुनवाई के दौरान सीबीआई ने कोर्ट को कहा कि गवाहों में से एक बादामी देवी का निधन हो गया था करके। और चौंकाने वाली बात यह है दोस्तों, सीबीआई ने उसका डेथ सर्टिफिकेट भी दिखाया कोर्ट को। और बाद में क्या हुआ, इस पर्टिकुलर Murder केस के बारे में न्यूज़पेपर्स में एक फीचर आने लगा और इस फीचर में यह लिखा गया था कि विटनेस का डेथ हुआ करके, पर बादामी देवी तो जिंदा थी। तो जैसे ये पता चला वो खुद को अदालत में पेश किया। तो मरी हुई विटनेस को देखकर जज भी शॉक हो गया। उन्होंने सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन को शोकॉज नोटिस सेम टाइम जारी किया। तो कहने का मतलब यह है दोस्तों, ये कोई नया केस नहीं है हमारे देश में। इस तरह के कई सारे केसेस रिपोर्ट हुआ है जब अलग-अलग इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज कोर्ट को झूठ बोला है कि विटनेस का डेथ हो गया या और किसी का डेथ हो गया, जो उस केस में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, किसी को बचाने के लिए हो सकता है, किसी को फंसाने के लिए भी हो सकता है। पर यह केस अलग है दोस्तों, नहीं किया हुआ एक ऑफेंस के लिए वो बंदा जेल में बंद था। तो इस केस में किस किस की गलती है दोस्तों? एक तो पुलिस की गलती है, उन्होंने इन्वेस्टिगेशन ठीक से नहीं कराया, डीएनए टेस्ट भी नहीं करवाया। दूसरा, लड़की के पिताजी का भी गलती है ना, उन्होंने गलत आइडेंटिफाई किया एक डेड बॉडी को। और ये सबके अलावा गलती इस लड़की की है, जिनको ये 100% पता तो होगा कि उसी की Murder के लिए कोई जेल में सजा काट रहा है। अब दोस्तों और एक बात, आपको ऐसा भी लग रहा होगा कि मैंने इस पूरी वीडियो में विष्णु के फेवर में बात किया। देखिए, विष्णु सजा काट रहा था केवल Murder के लिए नहीं, किडनैपिंग के लिए भी। अब 7 साल पहले एक्चुअली क्या हुआ था ये सबके बारे में हमें आइडिया नहीं। 7 साल पहले इन दोनों के बीच में क्या रिश्ता था, ऐसा क्या हुआ था कि उस बंदे ने इस लड़की को किडनैप। अब ये लड़की वापस जिंदा लौटी है, इसका मतलब ये नहीं है कि उस बंदे ने 7 साल पहले गलती नहीं किया था।
अगर उस बंदे ने इस लड़की का किडनैपिंग किया है तो सजा उन्हें मिलना चाहिए। अब देखिए दोस्तों, बात यह भी है कि जब भी इस तरह के कोई न्यूज़ हम सुनते हैं, हमें बस वही समझ में आता है जो उस न्यूज़ में लिखा होगा या फिर कोई हमें समझाते हैं कि ऐसा हुआ वैसा हुआ, पर ऑन ग्राउंड में रियल में क्या हुआ होगा ये किसी को मालूम नहीं रहता। तो जो भी है दोस्तों, जहां तक इस केस हमें समझ में आ रहा है, अगर इस लड़की ने गलती किया है, बेसिकली एक फेक मर्डर केस फ्रेम करके उस लड़के को फंसाया है, तो इन्हें पनिशमेंट मिलना चाहिए। एट the same time अगर उस लड़के ने गलती किया है तो उन्हें पनिशमेंट मिलना चाहिए। ये मैं इसलिए बोल रहा हूं दोस्तों क्योंकि अभी ये न्यूज़ कोई भी पढ़ते हैं तो उन्हें ऐसा लगेगा कि वो जो लड़का है विष्णु वो एकदम इनोसेंट है, फेक चार्जेस फ्रेम करके उन्हें जेल में भेज दिया गया, जबकि रियलिटी कुछ और भी हो सकता है, है कि नहीं? इस बारे में आपका क्या ओपिनियन है आप मुझे प्लीज कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice.